To my YouTube channel और अभी हम देख रहे हैं chapter number three treatment of fractures general principles. इसके अंदर ये सेकंड पार्ट है। इससे पहले इसके जो पहले ये सारा दिया हुआ है इंट्रोडक्शन, ये सब हमने कंप्लीट किया है। अब हम देख रहे हैं fundamental principles of fracture treatment कि जब कोई भी फ्रैक्चर होगा उसके बाद उसके ट्रीटमेंट में तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट होंगी। सबसे पहले होगा रिडक्शन, इमोबिलाइजेशन और प्रिजर्वेशन ऑफ फंक्शन। ठीक है, ये तीन चीज़ें होंगी, reduction, immobilization and third one is preservation of function. तो अब इन तीनों चीज़ों को समझते हैं। रिडक्शन जो है वो टेक्निक होती है जिसमें आप जैसे बोन है, अगर वो फ्रैक्चर हुई है तो डिस्प्लेस्ड हुई होगी, कहीं से हटी होगी, ठीक है, तो उसको वापस से उस एनाटॉमिकल पोजीशन में ला करके सेट करना, क्योंकि एक प्रॉपर अलाइनमेंट चाहिए होती है जिसके अंदर वो बोन ग्रोथ करे और आगे बढ़े। ठीक है, तो ये दो तरीके से हो सकता है, नॉन ऑपरेटिवली हो सकता है और ऑपरेशन से भी हो सकता है। ठीक है, जैसे कि जब क्लोज और ओपन रिडक्शन, मतलब क्लोज होगा कि स्किन आपकी क्लोज की क्लोज है, वहाँ पर आपने अंडर अनेस्थेशिया में ही उसको रिडक्शन कर दिया। बट ओपन रिडक्शन बोलते हैं जब उसकी सर्जरिकली आपने पूरी सॉफ्ट टिश्यूज़ को रिमूव किया, फिर उसकी बोन की अलाइनमेंट को सही किया। अब देखते हैं इमोबिलाइजेशन। इमोबिलाइजेशन ज़रूरी होता है क्योंकि बोन जो है वो आपकी अलाइनमेंट के अंदर तो आ गई है, लेकिन अगर वो मूव होती रहेगी तो उसकी जो फ्रैक्चर लाइन है वो फिल नहीं होगी, बोन फॉर्मेशन वहाँ पर अच्छे से नहीं हो पाएगी। तो यहाँ पर इमोबिलाइजेशन मतलब एक तरीके से उस सेगमेंट को रेस्ट चाहिए होता है, ठीक है, तो उसमें रिड्यूस पोजीशन में उसको मेंटेन करा जाता है। यहाँ पर ये चीज़ करी जा सकती है एक्सटर्नल इमोबिलाइजेशन से, जैसे कि प्लास्टर यूज़ किया जाता है, या फिर इंटरनल फिक्सेशन ऑफ फ्रैक्चर से, जैसे कि रॉड लगा दी गई या प्लेट स्क्रू, ऐसी चीज़, मतलब प्रॉपर सर्जरी करी गई है और फिर उसके अंदर जो है आपका जैसे अब ओपन रिडक्शन हुआ, ठीक है, तो उसके साथ साथ जो है आप ये प्लेट और स्क्रू वगैरह भी लगा देंगे तो वो प्रॉपरली इमोबिलाइज हो जाएगी, जल्दी चलना शुरू होगा। ओके, अगर क्लोज्ड रिडक्शन हुआ है तो बाहर से फिर आपको एक्सटर्नल इमोबिलाइजेशन देनी पड़ेगी, प्लास्टर, स्प्लिंट, ऐसी चीज़ें। थर्ड है preservation of function. After such a long immobilization जो फंक्शंस होते हैं वो सारे जो हैं ख़त्म हो जाते हैं, जॉइंट स्टिफनेस देखने को मिलती है, मसल अट्रॉफी हो जाती है। तो यहाँ पर physiotherapy का रोल आता है, हम लोगों का रोल आता है, जो मूवमेंट्स लॉस हो गए हैं उनको वापस प्रिजर्व करना है, उनको वापस से लाना है, क्योंकि फंक्शनल रेंज ऑफ मोशन तो हमें देना ही है ना पेशेंट को। तो अब देखते हैं मेथड ऑफ ट्रीटमेंट्स इसमें क्या क्या दे रखा है, किस किस तरीके से मैं ट्रीटमेंट करेंगे।
तो यहाँ पर बहुत सारे ट्रीटमेंट के मेथड्स दे रखे हैं, एक बार ओवरव्यू लेते हैं इसका। Treatment by functional use of limb, treatment by immobilization alone, ठीक है, treatment by close reduction followed by immobilization, closed reduction and percutaneous fixation, open reduction internal fixation, ORIF बोलते हैं इसको, ठीक है, मिनिमली इन्वेजिव ओपन सर्जरी इसको मिस बोलते हैं। एंड लास्ट वन है यहाँ पर प्राइमरी जॉइंट रिप्लेसमेंट। तो ये यहाँ पर तरीके दे रखे हैं कि किस किस तरीके से आप जो है ट्रीटमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो अब एक एक करके इन सबको देखेंगे ध्यान से, इसमें क्या क्या लिखा हुआ है इसको समझो। जो फंक्शनल यूज़ के थ्रू लिम्फ का जो फंक्शनल यूज़ है उसको मेंटेन रखना है, कोई ज़्यादा उसकी ज़रूरत नहीं है, उसके फंक्शंस को वो करने की ज़रूरत नहीं है, किसी रिडक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती, इमोबिलाइजेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। वो कौन से फ्रैक्चर्स होते हैं जिनके अंदर ये चीज़ करी जा सकती है, रिब्स की और स्कैपुला की, क्योंकि यहाँ पर जो ब्लड सप्लाई होती है स्कैपुला के अंदर वो बहुत हाई अमाउंट में होती है, जिसकी वजह से कि इसकी जो हीलिंग होती है वो बहुत फास्टर रेट पर होती है। तो सिंपली हम कुछ एनाल्जेसिक दे सकते हैं, स्प्लिंट्स दे सकते हैं इनिशियल फ्यू डेज़ में, बेसिकली पेन रिलीफ के लिए। बाकी इसमें ज़्यादा किसी इमोबिलाइजेशन की या रिडक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दूसरा तरीका है सिर्फ और सिर्फ इमोबिलाइजेशन के थ्रू कि उस चीज़ को आप जो है फ्रैक्चर को रेस्ट दे दीजिए, उसके बाद वो अपने आप ठीक हो जाएगा। ओके, जैसे कि आपका सर्जिकल नेक ऑफ ह्यूमरस होती है, अगर उसका फ्रैक्चर हो जाता है तो उसमें सिर्फ इमोबिलाइजेशन, जो उसकी एनाटॉमिकल रिडक्शन की भी ज़रूरत नहीं होती है इन फ्रैक्चर्स के अंदर, वो ऑटोमेटिकली वो होने लग जाते हैं जो पहले डिस्प्लेस्ड नहीं होते हैं। इवन अगर वो हो भी जाएं तो डिस्प्लेसमेंट जो है वो कोई कॉन्सिक्वेंसेस नहीं निकालेगी, कोई इवेंचुअल आउटकम नहीं होगा, मतलब बहुत ज़्यादा हार्मफुल नहीं होगा उसके, उसका एक डिस्प्लेसमेंट हो जाना भी, ठीक है। तो वेरी करता है ट्रीटमेंट, डिपेंड करता है कि किस तरीके का फ्रैक्चर है, क्या वहाँ पर ब्लड सप्लाई है, ये सब चीज़ों पर भी वेरी करता है। ट्रीटमेंट बाय, अब थर्ड वन है treatment by close reduction followed by immobilization. Close reduction हमें पता ही है कि स्किन वगैरह सेम रहेगी, कुछ नहीं, बस अनेस्थेशिया के अंदर दे कर के उसको रिडक्शन कर दिया जाएगा वहीं पर। ओके, ये ज़्यादातर ज़रूरी होता है डिस्प्लेस्ड फ्रैक्चर के लिए और ये नॉन ऑपरेटिव मेथड होता है, इसके अंदर कोई सर्जरी वगैरह नहीं करी जाती है। इसमें माइल्ड सेडेशन या फिर अंडर अनेस्थेशिया, क्योंकि पेन की सेंसेशन उसको बहुत ज़्यादा होगी उस टाइम पर, इसलिए अंडर अनेस्थेशिया डाल दिया जाता है। और क्योंकि जैसे अनेस्थेशिया का काम सिर्फ पेन ख़त्म करना नहीं होता, अगर आप किसी पेशेंट को विदाउट अनेस्थेशिया करेंगे तो वो रजिस्ट करता है उस चीज़ के लिए, तो वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है डॉक्टर के लिए उसको उस टाइम रिडक्शन करना विदाउट अनेस्थेशिया या सेडेशन, मतलब कि जब वो थोड़ा सा नींद में हो, बेहोशी सी में हो, ठीक है। इमोबिलाइजेशन मतलब उसको वैसा ही प्रिजर्व कि मतलब उसको हिलाया डुलाया नहीं जाता, प्लास्टर के अंदर रख दिया जाता है। और यहाँ पर जो है एक special there is a trend towards use of special video x-ray machine called image intensifiers. तो यहाँ पर एक स्पेशल वीडियो एक्सरे मशीन्स का यूज़ किया जाता है जिसे हम इमेज इंटेंसीफायर कहा जाता है, ठीक है। एज अ एड मतलब इसके थ्रू जो है आप पता कर सकते हो इमेज इंटेंसीफायर से कि रिडक्शन सही हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। अगर कॉम्प्लिकेटेड है थोड़ा सा रिडक्शन तो ठीक है। Once acceptable reduction is achieved, अगर एक बार जो आपको रिडक्शन चाहिए था प्रॉपर वो अगर मिल जाता है तो यहाँ पर जो है आप उसकी प्रॉपर पोजीशन को मेंटेन रखने के लिए फ्रैक्चर को वहाँ पर प्लास्टर लगाएंगे और बाय टेकिंग उसके बाद आप फ्रिक्वेंटली एक्सरेज लेते रहेंगे उसको और जजमेंट करने के लिए। फोर्थ देखते हैं close reduction and percutaneous fixation. Close reduction ही हो रहा है अभी तक, मतलब कि कोई चीर फाड़ नहीं हो रही है। परक्यूटेनियस मतलब ऊपर की तरफ से ही फिक्सेशन, फिक्सेशन होता है मतलब उस चीज़ को फिक्स करने के लिए, उस चीज़ को फिक्स करने के लिए वहाँ पर क्या चीज़ लगाई जा रही है। परक्यूटेनियस मतलब ऊपर से, स्किन के ऊपर ऊपर से। तो यहाँ पर बहुत सारे फ्रैक्चर्स होते हैं जो रिड्यूस करे जाते हैं क्लोज मैनिपुलेशन से, लेकिन अगर अनस्टेबल हैं तो उनके अंदर जो है अनस्टेबल फ्रैक्चर होता है जो बहुत बड़ी अमाउंट में, मतलब बहुत बड़ी अमाउंट में डिस्ट्रॉय हो जाती है बोन, ठीक है। तो इसके अंदर पोटेंशियल होता है, मतलब ऐसे फ्रैक्चर्स के अंदर और ज़्यादा डिस्प्लेस होने के पोटेंशियल होता है, वो और ज़्यादा डिस्प्लेस हो सकती हैं। ये फ्रैक्चर जो होते हैं ये रिड्यूस किए जाते हैं अंडर इमेज इंटेंसीफायर्स और फिक्स करा जाता है विद परक्यूटेनियस डिवाइसेस जैसे कि K wire, rush pins etcetera. Okay, ये जो डिवाइसेस होते हैं ये without opening the fracture percutaneously भी किए जा सकते हैं। तो ये जो कुछ वेज हैं परक्यूटेनियस वे हैं जैसे के वायर और रश पिंस वगैरह, ये यहाँ पर आपका जो फ्रैक्चर है उसको एक पूरी तरीके से बांध कर रखती हैं जिसकी वजह से वो हील अच्छे से होता है। और बाकी आप एक्सटर्नल सपोर्ट भी दे सकते हो, जैसे प्लास्टर हो गया या स्प्लिंट, ठीक है, ये सब चीज़ें भी आप एक एडिशनल लिमिटेड टाइम तक वहाँ पर जोड़ सकते हो, इसकी वजह से कि हीलिंग होगी। ओके, अब देखना है ओपन रिडक्शन।
एंड इंटरनल फिक्सेशन, नाम से ही पता चल रहा है कि कुछ चीज़ ओपन करके फिर उसको एनाटॉमिकल पोजीशन में रिड्यूस किया जा रहा है और साथ ही साथ कुछ अंदर ऐसी चीज़ लगाई जा रही है जो फिक्स कर रही है उस फ्रैक्चर को, तो इसको बोलते हैं ऑरिफ। कुछ फ्रैक्चर्स ऐसे होते हैं जो इंट्रा आर्टिकुलर फ्रैक्चर्स होते हैं, मतलब दो जुड़ने वाली जगहों पर फ्रैक्चर हो जाते हैं, where accurate reduction, stable fixation और अर्ली मोबिलाइजेशन, ये तीनों चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं जॉइंट फंक्शन को वापस लाने के लिए कि जो रिडक्शन हो वो प्रॉपर अमाउंट में एक एक्यूरेट पोजीशन पर हो और स्टेबल फिक्सेशन हो और बंदा चल भी जल्दी सके, ठीक है। तो यहाँ पर ओपन रिडक्शन और इंटरनल फिक्सेशन करी जाती है। ओके, तो मतलब जैसे बहुत सारे ऐसे होते हैं, जैसे फीमर का फ्रैक्चर हो गया बहुत क्रिटिकल कंडीशन में, तो वहाँ पर आप ओरिव करेंगे। ओके, तो ये एग्जाम्पल था। अब देखते हैं next one, minimally invasive open surgery, जिसे हम मिस बोलते हैं। मिनिमली का मतलब है, इसका मतलब है कि बहुत कम स्पेस को डिस्टर्ब किया जाएगा, बहुत कम सॉफ्ट टिश्यूज़ को डिस्टर्ब किया जाएगा और आपका जो है ऐसे एडवाई एडवांस्ड टेक्नोलॉजी के थ्रू वहाँ पर जो है उस चीज़ को सर्जिकली एक्सरसाइज किया जाएगा उस जगह से, जिससे कि ना तो हमारे सॉफ्ट टिश्यूज़ ज़्यादा हार्म हो और ना हीलिंग में ज़्यादा टाइम लगे और मोबिलाइजेशन भी जल्दी हो सके, ठीक है। तो कुछ फ्रैक्चर्स होते हैं जिन्हें ऑपरेशन की ज़रूरत होती है, लेकिन जब वो मिनिमली इन्वेसिव टेक्निक से होते हैं तो वहाँ पर इमोबिलाइजेशन की जो पीरियड होता है वो कम हो जाता है। तो ये जो मिस है ना, ये बहुत एडवांस टेक्नोलॉजी है जो अब बहुत ज़्यादा यूज़ करी जाने लगी है। बट पास्ट में क्या होता था कि अगर कोई बोन का फ्रैक्चर हुआ है तो उसको पूरा उधेड़ा जाता था, फिर उसको रिड्यूस किया जाता था, फिर से वो सारी चीज़ें करी जाती थी, उसको हील करने के लिए छोड़ा जाता था। तो इसमें क्या होता था कि जो आपकी ब्लड सप्लाई है वो ख़त्म हो जाती थी ड्यू टू मिस्टेक, या फिर इतने सारे उसके बाद ब्लड लॉस भी बहुत ज़्यादा होता था, ठीक है, पूरे सॉफ्ट टिश्यूज़ को रिमूव करके। लेकिन आजकल क्या होता है कि ये मॉडर्न डेज़ के अंदर ये ट्रेंड आ गया है कि मिनिमल एक्सपोज़र अगर होता है, इसके साथ साथ ऐसा इसलिए हो पाया है क्योंकि हमारी जो टेक्नोलॉजी है उसके अंदर image intensifier image intensifier introduce हुआ है, जिसकी वजह से हम वो एक पतली सी चीज़ होती है टू एम एम के अराउंड की वो होती है, उसकी विड्थ होती है, जिसकी वजह से वो जो है इन्वेड कर जाती है हमारी बॉडी के अंदर जो डिज़ायर्ड प्लेस है, और वहाँ से हम अपने स्क्रीन स्क्रीन के ऊपर देख पाते हैं कि हमें क्या करना है, कहाँ से रिड्यूस करना है, कहाँ से कट करना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं हम देख पाते हैं। Fracture is stabilized internally using special device, तो अंदर जो है उसको स्टेबलाइज किया जाता है आपका रॉड, प्लेट्स, इन सब चीज़ों से, और स्मॉल इंसीजन्स बनाए जाते हैं स्पेशल इंस्ट्रूमेंट्स के थ्रू। इसके बहुत सारे एडवांटेजेस हैं, जैसे कि पहले के टाइम में जो ब्लड सप्लाई थी बोन की वो ख़त्म हो जाती थी, ठीक है, बट मिस के थ्रू जो है ब्लड सप्लाई बोन की वो प्रिजर्व रहती है और जल्दी यूनियन हो जाता है, पेन भी कम होता है पेशेंट को, और रिकवरी के चांसेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं, बहुत तेज़ी से रिकवरी होती है और दिखने में भी अच्छा लगता है। कभी पेट की सर्जरी हो रही है या गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिस्टम की हो रही है और उसमें पूरे ऐसे पेट पे इंसीजन्स पूरे पूरे दिख रहे हैं, तो वो चीज़ सही नहीं लगती थी। अब छोटे से होल्स होते हैं तो वो इतना दिखाई भी नहीं देते। अब लास्ट वन है हमारा प्राइमरी जॉइंट रिप्लेसमेंट, जो कुछ फ्रैक्चर्स ऐसे होते हैं जहाँ पर जुड़ने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम होते हैं, ठीक है, जो ब्रोकन पार्ट है इसीलिए वो रिप्लेस कर दिया जाता है अपना एक आर्टिफिशियल पार्ट से, जिसे हम प्रोस्थेसिस कहते हैं। और ये कॉमनली हमारा शोल्डर फ्रैक्चर के लिए और हिप फ्रैक्चर के लिए किया जाता है, ठीक है। तो यही कुछ आपके सारे के सारे यहाँ पर वेज बता रखे हैं कि ट्रीटमेंट के क्या-क्या तरीके होंगे। ओके, तो यहाँ पर कुछ और फैक्टर्स हैं जो आपके इन सारे मेथड्स के लिए ज़रूरी हैं। वो है आपके कि पेशेंट का प्रोफेशन क्या है, उसको जल्दी इमोबिलाइज होना ज़रूरी है, एज क्या है पेशेंट की, जेंडर क्या है, रिक्वायरमेंट क्या है, और सबसे दूसरी बात कि जो इंजर्ड लिम्फ है वो डोमिनेंट, मतलब कि उसी से राइट है, तो अगर राइट हैंड वो डोमिनेंट हैंड उसका राइट हैंड है तो वो क्या राइट हैंड पर अगर इंजरी हुई है तो उसको फास्ट मोबिलाइजेशन की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि वो फंक्शनल काम करता है, उसके डेली के वर्किंग वही करता है, ए डी एल्स, ठीक है। बाकी सर्जन का एक्सपीरियंस भी मैटर करता है बहुत ज़्यादा, कितनी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, पेशेंट क्या इतने बड़े बड़े ऑपरेशंस को अफोर्ड कर सकता है, जैसे मिस है तो वो बहुत एक्सपेंसिव भी होता है in comparison to other methods, तो क्या वो अफोर्ड कर सकता है या बाकी चीज़ें। तो ये था हमारा total about the fundamental principles of fracture treatment, ठीक है, और सब मेथड्स ऑफ ट्रीटमेंट। ये है सेकंड पार्ट है। अब आगे हम देखते हैं reduction of fracture. Please subscribe my channel, पूरी महेश्वरी पढ़ाने वाले हैं, ठीक है।